क्या bmc चुनाव में uddhav thackeray शिंदे पर भारी पड़ेंगे? यह महाराष्ट्र की राजनीति में इन दिनों सबसे बड़ा प्रश्न है। इसलिए इसी सबसे बड़े प्रश्न के साथ हमने किया सबसे बड़ा पोल, और सबसे बड़े पोल में आए सबसे चौंकाने वाले नतीजे। चौंकाने वाले नतीजे इसलिए कह सकते हैं इस पोल का, क्योंकि ये bmc चुनाव को लेकर के अपना एक अलग स्वतंत्र पोल है और इस स्वतंत्र पोल में इस बात का अंदाजा और कयास लगना शुरू हो गया कि महाराष्ट्र की राजनीति में अब uddhav thackeray का सियासी कद बढ़ने लगा है। क्योंकि एक चीज तो साफ हो गई कि जब से शिवसेना में दो फाड़ हुआ और uddhav गुट और शिंदे गुट दोनों की नई पार्टियां बन गई, नए चुनाव चिन्ह मिल गए हैं, उसके बाद से uddhav thackeray एक नई रणनीति के तहत अब काम करना शुरू कर चुके हैं। इसीलिए इस पोल का नतीजा सबसे महत्वपूर्ण माना जा रहा है। सबसे अहम बात यह है कि जिस तरीके से uddhav thackeray महाराष्ट्र की राजनीति में पिछले हफ्ते से एक्टिव हुए और उसके बाद अब वो लगातार इस रणनीति पर काम कर रहे हैं कि जो उनकी नई पार्टी बनी है वो जनता के बीच में कैसे लोकप्रिय हो जाए, कैसे घर घर में उस पार्टी को लोग जाने। इसलिए uddhav thackeray ने महाप्रबोधन यात्रा की भी शुरुआत करने की योजना बनानी शुरू कर दी है और कमोबेश इसको महाराष्ट्र के हर जिले में पहुंचाया जाएगा। ये यात्रा अपने आप में अनोखी होगी क्योंकि इसमें कार्यकर्ता भी जुड़ेंगे और साथ में वोटर्स भी जुड़ेंगे, यानी आम जनता भी जुड़ेगी। इसीलिए bmc चुनाव से पहले uddhav thackeray पूरी रणनीति तैयार कर रहे हैं और bmc चुनाव इस बार हर एक पार्टी के लिए नाक का सवाल बन गया। वो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे वो शिंदे गुट हो, फिर वो चाहे uddhav thackeray हो, और इसके अलावा जो और पार्टियां, चाहे वो एनसीपी हो, कांग्रेस हो, और भी कई क्षत्रिय दल जो होंगे वो भी आने का प्रयास करेंगे। ये पोल इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इस पूरे जो सिनेरियो है bmc चुनाव का, इस bmc के सिनेरियो में एक चीज तो साफ है कि हर पार्टी अपना अस्तित्व और मौजूदगी दिखाना चाह रही है। इसीलिए हमने इस पोल में जानने की कोशिश की कि आम जनता uddhav thackeray को लेकर के क्या सोच रही है। इस पोल में जैसा कि नतीजा आपके सामने है, सतहत्तर प्रतिशत लोग मानते हैं कि हाँ, uddhav thackeray bmc चुनाव में शिंदे पर भारी पड़ेंगे। वहीं पर तेईस फीसदी लोगों का मानना है कि नहीं, uddhav thackeray शिंदे पर भारी नहीं पड़ेंगे। लेकिन बहुमत जो है वो सबसे ज्यादा uddhav के पक्ष में है, uddhav के तरफ है और uddhav thackeray को bmc चुनाव को लेकर के ये मिलने वाला पहला अपना बहुमत है, जिसमें आप सब वोटर्स का स्वतंत्र वोट है। स्वतंत्र वोट के जरिए ये फैसला किया गया है कि हाँ, uddhav thackeray के पक्ष में भारी संख्या में लोग मानते हैं कि uddhav thackeray एकनाथ शिंदे पर भारी पड़ेंगे। एकनाथ शिंदे अपनी रणनीति तैयार करें, अपने तरीके से पूरी योजना बना रहे हैं, लेकिन साथ में uddhav thackeray के साथ चुनौती थी और चुनौती है भी कि अब वो अकेले हैं और अकेले के साथ साथ bmc चुनाव में अकेले कूदेंगे। इसलिए uddhav thackeray के लिए काम कर पाना और उसको स्थापित कर पाना अभी भी बहुत मुश्किल होगा। सबसे अहम चीज यहाँ पर यह देखने लायक होगी कि जो पोल के जरिए बातें आती हैं वो लगभग सच भी साबित होती हैं। तो क्या ये माना जाए कि bmc चुनाव में uddhav thackeray एक बार फिर से अपनी धाक जमाने वाले हैं? क्योंकि uddhav यहाँ पर विक्टिम कार्ड भी खेलते रहे हैं। uddhav thackeray खुद को विक्टिम भी बताते रहे। उन्होंने कहा कि हमारे साथ छलावा और धोखा हुआ, जिन पर हमने विश्वास किया वो गद्दारी किए। बार बार गद्दारी की बात uddhav thackeray करते हैं और जिस तरीके से वो बात रखते हैं और जिस तरीके से उनके साथ ये सब पूरा घटनाक्रम हुआ, उसके बाद जाहिर सी बात है कि महाराष्ट्र की जनता की सहानुभूति भी uddhav thackeray के साथ है और यही कारण है कि uddhav thackeray अब एक बार फिर से नई रणनीति के तहत महाराष्ट्र के bmc चुनाव में एक बार कूदने वाले हैं। इसीलिए इस पोल का नतीजा जानने की हमने कोशिश की कि क्या आम जनता भी uddhav thackeray के प्रति यही सोचती है। स्वतंत्र स्वतंत्र वोटर्स जो हैं, जो किसी भी राजनीतिक दल से इंस्पायर नहीं है, बल्कि वो काम को देख करके फैसला करते हैं, अपनी बातों को रखते हैं, क्या वो भी ऐसा सोचते हैं? और आप वोटर्स जो हैं देश के अलग-अलग कोने से इस पोल में हिस्सा लिया और अपने मत को रखा है, अपनी बातों को रखा है, अपनी राय के हिसाब से रखा है और जो हमने रिपोर्ट्स दिखाई हैं उसके आधार पर आपने देखा है। तो एक चीज तो साफ है कि यहाँ पर uddhav thackeray को एक बार फिर से बहुमत मिलता दिख रहा है, क्योंकि ये लोग अगर मानते हैं कि एकनाथ शिंदे पर uddhav thackeray भारी पड़ेंगे, अगर वोटर्स मानते हैं और वोट करते हैं, तो ये बात तो मानना जाना चाहिए कि uddhav thackeray महाराष्ट्र की राजनीति में, जैसा कि विपक्षी दलों की तरफ से कहा जाता रहा है कि वो कमजोर पड़ गए हैं, उनका अस्तित्व और वजूद अब महाराष्ट्र की राजनीति में बचा नहीं है, वहां पर वो करारा टक्कर देंगे एक बार फिर से विपक्षी दल के नेताओं को। यहां पर एक चीज और समझने लायक है कि uddhav thackeray को जितना कमजोर और बैकफुट पर माना जा रहा था कि वो चले जाएंगे, uddhav thackeray ने उतनी ही तेजी से अब कमबैक करने का फैसला कर लिया है और यही कारण है कि महाप्रबोधन यात्रा भी निकालने की योजना uddhav thackeray बना रहे हैं। इसका नेतृत्व uddhav thackeray भी खुद करेंगे और उनके बेटे आदित्य ठाकरे जो हैं वो भी करेंगे। ये और बात है कि uddhav thackeray के बड़े-बड़े नेता जो हैं इन दिनों थोड़ा सा संकट में भी हैं, जैसे कि संजय राउत। अगर इस वक्त में अगर संजय राउत होते तो शायद जितना बड़ा झटका uddhav thackeray को लगा था उसको वो बहुत आसानी से झेल पाते, लेकिन संजय राउत का जाना uddhav thackeray के लिए मुश्किलें पैदा कर गया। लेकिन बावजूद इसके uddhav thackeray बैकफुट पर जाने के बजाय अब एक बार फिर से फ्रंट फुट पर आकर के खेलने के लिए तैयार हो गए हैं और इसीलिए bmc चुनाव को लेकर के जो पोल आता है उस पोल में एक चीज समझ में आती है कि uddhav thackeray के पक्ष में जनाधार है, क्योंकि सतहत्तर फीसदी लोग मानते हैं कि हाँ uddhav thackeray एकनाथ शिंदे पर भारी पड़ेंगे, तेईस फीसदी लोग मानते हैं कि नहीं पड़ेंगे। लेकिन फिलहाल इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है वो महत्वपूर्ण होती है, हमें जरूर बताएं।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।